आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Redmi या फिर Mi के फ़ोन में आपको Whatsapp notification sound problem आ रही है, यानी कि अगर आपके फ़ोन में कोई व्हाट्सएप से नोटिफिकेशन आता है तो आपको यहाँ पर साउंड नहीं आता है, यानी कि आवाज़ नहीं आती है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। आपको इसके लिए अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करना है। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए और एक ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा। स्क्रॉल करने पर नोटिफिकेशंस एंड स्टेटस बार या फिर नोटिफिकेशंस एंड कंट्रोल सेंटर, इस पर आप क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद ये वाला पेज आपके सामने आएगा और यहाँ पर एक ऑप्शन आप देख सकते हैं ऐप नोटिफिकेशंस, इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन यहाँ पर आ जाएंगे। अब आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके मिलेगा व्हाट्सअप, नहीं तो ऊपर आप सर्च फॉर ऐप्स पर क्लिक करके सर्च कर सकते हैं। और जब आपको व्हाट्सअप मिलेगा तो यहाँ पर व्हाट्सअप पर क्लिक करिए इस टाइप से, और क्लिक करने के बाद ये वाला पेज आपके सामने आएगा और यहाँ पर एक ऑप्शन आप देख सकते हैं शो नोटिफिकेशन। अगर आपका बंद होगा तो आपके नोटिफिकेशन ही नहीं आएंगे, तो इसे ऑन कर दीजिए यहाँ से। और नीचे एक ऑप्शन होता है अलाउ प्लेइंग साउंड, आपका ये बंद होगा, इसे ऑन कर दीजिए। अलाउ वाइब्रेशन, इसे ऑन कर दीजिए। अब यहाँ पर आपकी Whatsapp notification sound problem solve हो जाएगी। अब आप चेक कर सकते हैं किसी दूसरे फ़ोन से व्हाट्सअप करके अपने फ़ोन पर आपकी प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।